चुरेल का घर भूट ये कहानी गाव के किनारे पर एक पुराना और उजाल घर खड़ा था जिसे सभी लोग चुरेल का घर कहते थे लोगों का मानना था कि इस घर में एक चुरेल का वास था जिसने कई साल पहले गाव के लोगों को आतंकित किया था कोई भी उस घर के पास जाने की हिम्मत नहीं करता था, खास कर राग के समय ये बात तब की है जब मैं 10 साल का था, मेरे दादा जी ने मुझे इस घर के बारे में बताया था उन्होंने कहा था कि राग के समय इस घर के अंदर से चीखने और रोने की आवाजे आती थी कई लोगों ने दावा किया कि उन्होंने चुलेल कुखुद अपनी आँखों से देखा था बोकाली साड़ी में लिप्टी एक लंबी और दरावनी ओरत थी जिसके लंबे नाखून और बड़े बड़े दाँख थे उसकी आँखी लाल हो जाती थी जब वो किसी को देखती थी समय पीटता गया और मेरी उमर बढ़ती गई मेरे अंदर उस धर की सच्चाई जानने की उच्शुता बढ़ती गई एक दिन मैंने अपने दोस्तों से इस बारे में चर्चा की और हमने तैट किया कि हम मिलकर उस धर के अंदर जाएंगे और देखेंगे कि असल में बहां क्या है मेरे तीन दोस्त प्रोहन, विजय और अनुज मेरे साथ थे हमने रात के समय जाने का फैसला किया क्योंकि दिन में बहां कुछ खास दिखाई नहीं देता था हमने टॉर्च, रसी और कुछ खाने पीने की चीज़े अपने साथ ले ली जब रात का अंधेरा चा गया और पूरा गाउं सो गया, हम चारों चुपचाप उस धर की ओर चल पड़े रास्ते में हमें बहुत दर लग रहा था, लेकिन हमने एक गुंजरे को हिम्मत दिलाए और आगे बढ़ते गए जब हम घर के पास पहुँचे, तो हमने देखा कि दरवाजा खुला हुआ था दिल की धड़कने तेज हो गई, लेकिन हम रुके नहीं, धीरे-धीरे कदम पढ़ाते हुए हम अंदर चले गए अंदर का द्रिश्य बहुत भयानक था, दिवारे तूप चुकी थी, छट से मगली के जाले लटक रहे थे और फर्ष पर भूल की मोटी परती, चारो और सन्नाटा था, लेकिन फिर भी हमें ऐसा लग रहा था कि कोई हमें देख रहा है जैसे ही हम अंदर पड़े, हमने सुना कि किसी ने हमारे पीछे दरवाजा बंद कर दिया हम सबने एक दूसरे को देखा और दर के मारे हमारी हालत खराब हो गई फिर अचानक ही हमें एक खंडी हवा का जोका महसूस हुआ और हमने देखा कि एक काला साया हमारे सामने से गुच्रा रोहन ने कहा, चलो, हमें यहां से तुरंत निकलना चाहिए लेकिन पिजय ने उसे रोका और कहा, हम यहां सच जानने आये हैं, घर के भाग नहीं सकते हमने आगे बढ़ते हुए घर का हर कोना चान मारा, लेकिन कुछ भी असामान्य नहीं मिला तब ही हमें एक कमरे से हलकी रोशनी दिखाई थी, हम धीरे धीरे उस कमरे की ओर बढ़े कमरे में गुस्ते ही हमने देखा कि बहां एक बड़ी सी आइना लगी हुई थी और उसके सामने एक औरत ख़़ी थी वह काली साड़ी में थी और उसकी आँखे लाल चमक रही थी हमें समझ में आ गया कि यही वह चुरेल है जिसके बारे में हमने सुना था चुरेल ने हमें देखा और जोर-जोर से हंसने लगी उसकी हंसी से हमारे शरीर में सहरन दोर गई उसने हमें अपने पास बुलाया और कहा तुम लोग यहां क्यों आएंगों? क्या तुमने अपनी जान की परवा नहीं? हमने हिम्मत जुटा कर कहा हम सच जानने आए हैं चुरेल ने फिर से हंसते हुए कहा सच जानना चाहते हो तो जान दो इस धर में मेरे साथ हुए अन्याय का बन्ला लेने के लिए मैं यहां रहती हूँ मुझे यहां के लोगों ने मारा था और मेरी आत्मा इस धर में कैद हो गई हमने चुरेल से पोछा हमें यहां से जाने दो हम कभी वापस नहीं आएंगे चुरेल ने कहा यहां से जाने का रास्ता सिर्फ एगी है तो भी मेरी आत्मा को मुझ्ट करना होगा हमने पोछा वो कैसे होगा चुरेल ने कहा इस धर के नीचे एक प्राचीन शिवजी का पूजास्थल है वहां जाकर मेरी आत्मा की शांती के लिए प्रार्थना करो। हमने हिम्मत जुटा कर पूजा स्थल की खोड़ शुरू की। घर की एक कोने में हमें एक सीधी मिली जो नीचे तहखाने में जा रही थी। हम नीचे उद्रे और वहाँ एक पुराना पूचा स्थल देखा, हमने वहाँ दिये जलाए और चुरेल की आत्मा की शान्ती के लिए प्रार्थना की, अच्छानक ही तेज हवा का जुका आया और हमें ऐसा लगा कि कोई हमारे चारों और खूल रहा है, प्रार्थना करते ही हम में चुरेल की आवाज सुना आई डी, धन्यवाद, अब मेरी आत्मा को शान्ती मिल गई है, उसके बाद सब कुछ शान्त हो गया, हम तेजी से उपर आये और देखा कि दरवाजा फिर से खुल गया था, हम घर से बाहर निकले और तेजी से भागते हुए गाउं की ओर मुझे उसकी आवाज और उसकी कहानी याद आती है, गाउं की लोग अब भी उस घर से डरते हैं, लेकिन मुझे पता है कि अब वहाँ कोई डर नहीं है क्योंकि जुलेल की आत्मा को शान्ती मिल चुकी है, इस घरतना ने हमें ये सिखाया कि हर कहानी के पीछे एक कर दीना